हैलो एंब्रीवन वेलकम बैक तो माई चैनल अनवी के टिप्स और मैं हो रिखा दोस्तों हम हमारी चैनल पर बात करते हैं हेर केर की, पूझाइब बीटी केर की तो आज कर जो यह वीडियो है ना यह आपकी स्कीन केर और ब्यूटिफुल स्कीन के लिए है क्योंकि अभी फैस्टिप सीजन है जैसे कि आपको सब को पता है दुरगा पूजा चल रही है तो यह भी एक बहुत बड़ा फैस्टिवल है हम हिंदू करवा चौध दिवाली जो की काफी बड़े फैस्टिवल है और सब को लगता है गिया बहुत ब्यूटिफुल हो जाएं बहुत कुबसूरत से दिखें और नाच्रल ब्यूटि कुछ अलग सी दिखें मेकप करने के बाद और सभी सुन्दर दिखें बट बिदाव मेकप ही हम कॉफी का फेस्टैक है और बहुत ही अच्छी होदी कॉफी आपको पता ही है कितने सारे गुन होते है कॉफी में तो ज्यादा पाते हुए चलिए मैं शेयर करती हूँ इस वीडियो को बनाना बताती हूं कैसे बनाना लेकिन उसके पहले एक रिक्वेस्ट मेरी आप लोगों सब्सक्राइब जरूर कर ले तो चलिए अब हम स्टार्ट करते है इस वीडियो को बनाना इस फेस्टैक को बनाना सीखे इसको बनाना कैसे है दोस्तों मैं यहां पर ले रही हूं कॉफी जो की वन टेवल स्पून है और यह आप किसी भी ब्रैंड के ले सकते है तो यहां पर ठ्रांसफर कर लोंगी इसमें नेक्स करने वाली हूं वह है आपका वन टेवल स्पून ग्राम फ्लॉर याने कि बेशन जो नेक्स यूज़ करने वाली हूँ वो है हनी जो कि पतांजली का मैं यूज़ कर रही हूँ और इतने सारे रेमेडी में बनाती रहती हूँ कि मुझे हनी बहुत सारा यूज़ होता उसमें और देखे पिलकुल पूरक हतम होने पर आ गया ये बट अभी मेरे पास ही इतना है कि मैं आराम से यूज़ कर सकती तो बन स्पून में इसमें हनी एट करूंगी जो नेक्स इंग्रीडेंट है हमारा वो में यूज़ करूंगी रोज वाटर वो भी आपको वन टेबल स्पून लेना है और ये जो रोज वाटर आप देख रहे हैं ये होममेड है और इसका मैंन यूज़ किया हुआ है यूटूब पर तो आप मेरे चैनल पर सच कर सकते हैं कि रोज वाटर को कैसे बनाया जाता है तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा ये होममेड रोज वाटर बहुत ही अच्छा है और काफी टाम से में होममेड ही रोज वाटर यूज कर रह लेने नहीं जाना और इसको काफी अच्छे से मिक्स कर लेंगे काफी अच्छा है कि स्मूथ पेस्ट रेडी करना है और इसके बाद में आप इसको बहुत अच्छे से अपने फेस पर अपलाई करेंगे ये फेस्टेक रेडी हो चुका है अपलाई करने के लिए अब हम अप से उपर टाइ कीजिए क्लच कीजिए अच्छे से किसी भी पैक को लगाने से पहले ये तो आपको करना ही होता है और यह जो बिंदी ना यह मैं निकाल दूँगी एंड़ मैं इसे अपलाई करती हूँ तो जैसा कि मैं आपको बता चुक्की हूँ हूँ बहुत सारे वीडियोस अगर आपने मेरे देखे होंगे तो मैं बताती हूँ कि इसको अबवर डारेक्शन में अपलाई करना है आपको तु偉र harus पीने मिजदिनी अच्छी लगती है इच्षर dal स्कीन के लिए उत्री ही यूत्फूल ग्लॉइंगों कि कींग अमांगा दिखे का वीडियों कि फर्प Hm CloudS sure आपके सकीन का कम नहीं चुख यह जो हमने इसमेंусов मेंडल पनाया है यानि यह कीवं बेसन वो आपके skin पर एक scrubbing का भी काम करेगा जो extra oil है जिसके oily skin है उसके लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि जो पर extra oil है वो आपका शक कर लेगा आपके जो open pores हैं उसको भी काफी अच्छा cure करेगा इसमें जो हमने curd मिलाया है तो आपको तो पता ही है वे पर दही या फिल्क इन दोनों मेर लेक्टी एसिड होता है जो कि biting property लिये जो होता है और हमारे बैंसन में भी काफी brightening property होती है जो हमारे skin के लिए बहुत ही अच्छी होती है जो हमने rose water aid किया है rose water से हमारे skin का जो pH balance है वो अच्छा रहेगा तो बहुत ही अच्छा और इजी बनने वाला फेस्टैक है दोस्तों ये और बहुत आराम से आप इसके घर में बना सकते हैं कॉफी के खुश्पी तनी अच्छी आ रही है कि मैं आपको क्या बता हूं और एक चीज को ध्यान रखना है अगर आपकी बहुत ऑईली स्कीन है तो आप दही वगेरा मिलाएं तो ड्राय स्कीन है तो ड्राय स्कीन वाले हैं जिनको दही सूप नहीं करता है वो कच्छा दूद को आपको अपने फेस पर 20 मिनिट रखना है और कम से कम वीक में आप दो से तीन बार इसे अपलाई करें अगर आप बहुत अच्छा रिजर्ट अपने स्कीन पर चाहते हैं तो वीक में दो से तीन बार क्योंकि एक्शली क्यानी होम रेमेडी जितनी इजी होती है बनाने में एक्शली वर्क भी उतना लेट ही थोड़ा सा करती है क्योंकि इसमें कोई कैमिकल बेस नहीं होते हैं सब नैच्रल इंग्रिडेंट होते हैं सारी चीज़े हर्बल होती हैं हमारे घर की होती है तो अगर आप इसे सोचे कि नहीं आज एक दिन में ही आपको रिजल्ट मिलेग तो आपको यह फेस पैक हफते में दो तीन बार अभी से लगाना स्टार्ट कर देना चाहिए हैं तो अब यह फेस पैक जो है यह मैं अपलाई कर चुकी हूँ और 20 मिनिट के बाद में इसका मैं आपको रिजल्ट बताऊंगी अब आप मेरी ब्यूटिफूल ग्लोइंग स्कीन देख सकते हैं बिल्कुल पास से तो काफी अच्छा फेस पैक है यह आप लोग जरू ट्राइ करें और दोस्तों उमीद करती है वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा पसंद आया हो तो प्लीज इसे आगे भी शेर कीजिए लाइक कमेंट भी कीजिए और मिलते हैं अगली वीडियो में झाक करन जलीग हैं भीडियो में यह दो के वढेई पूं करता हो झाली है जरूशचम वीचिए अखतों वीग करती हैं ऌप बाबाम एक हैं यह आहला है